उत्तरप्रदेश में एक बार फिर करोना संक्रमर के मामलों में व्रधी हो रही है लगतार करोना के बढ़ते मामलों ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है वहीं सरकारी कार्यालियों में कर्मिचारियों की उपस्तिती को लेकर भी सरकार की ओर से नियमों में कड़ाई कर दी गई है ऐसे में अगर किसी कर्मिचारी में कुरोना संक्रमर का मामला सामने आता है तो उसे एक महिने का आकास्मिक अवकाश दिये जाने की गोशना की गई है इससे सरकारी कार्यालियों में काम करने वाले कर्मिचारीयों को महामारी के खौफ से निकलने में मदद मिलेगी यूपी की अपर मुख्य सचिव एस राधा चौहान की ओर से सभी अपर मुख्य सचिव प्रमुख सचिव विभागा ध्यच और कार्यालियों के अध्यक्ष्ट को कोविट सरंकर्मित कर्मिचारियों के लिए आकास्मिक अवकास स्विक्रत के जाने संबंदित आदेश चारी क किया गया है आदेश में साफतोर पर कहा गया है कि कोविड-19 पॉजिटिव पाय जाने वाले कर्मचारियों को अधिक तम एक महा तक की आकाश्मिक आवकास के स्विक्रति प्रदान की जाए इसके साथ ही कर्मचारी के आवास में किसी के कुरोना होने की सिती में अधिक तम 21 द दिये जाने का आदेश दिया है इस समंद्ध में कहा गया है कि भले ही आटी-पी-सी-ार रिपोर्ट में कोविड निगेटिव आया हो लेकिन अगर कर्मचारी का इराज लंबा चला ब्लड रिपोर्ट या सिडी स्कैन रिपोर्ट में कोविड की पुस्त्री होती है तो इसक प्रमार पत्र के आधार पर छुट्टी मन्जूर की जाएगी ब्यूरो रिपोर्ट लाइव इंडिया न्यूस लखनो